बेटी से रिश्ता। कहानी मयंक और विभा की है। मयंक एक अच्छी नौकरी करता था, लेकिन विभा की जाति का ना होने के कारण विभा के माता पिता शादी के लिए नहीं मानते हैं। पर जब दोनों अपनी मर्जी से शादी कर लेते हैं तो।
क्या है विभा, छह साल हो गए हैं शादी को, लेकिन एक दिन नहीं गया कि तुम माँ पापा को याद कर परेशान नहीं होती। मैं कितनी कोशिश करता हूँ कि तुम सब भूल जाओ।
कोई नहीं भूल पाता है मयंक, माँ पापा को कोई कैसे भूल सकता है। तभी सास का फोन आता है।
मान लो विभा से बात कर लो, आज उसे अपनी माँ की बहुत याद आ रही है। बेटा विभा, मैं आ जाऊं? हम दोनों चलेंगे तेरे माँ पापा के पास। बोलो।
ना माँ जी, वो आप लोगों को कुछ बोलेंगे तो मुझे और भी बुरा लगेगा। आखिर आप भी मेरी माँ ही तो हैं।
अरे सुन लेंगे ना यार, कोई बात नहीं, बोलेंगे ही ना। चलो माँ, मैं फ़ोन रख रहा हूँ। वो क्या है ना, आज विभा को लेकर डॉक्टर के पास जाना है। बहुत दिनों से इसके सर पर लगातार दर्द हो रहा है। अरे हाँ हाँ, ले जा बेटा, सर दर्द को हल्के में नहीं लेना चाहिए। वैसे भी ना बहू सोचती बहुत है।
मयंक माँ का फोन रख देता है और दोनों कार से अस्पताल जाते हैं। लेकिन जैसे ही वो लोग अस्पताल जाते हैं, विभा को स्ट्रेचर में नर्स उसकी माँ को लेकर जा रही दिखती है। मयंक, माँ, मयंक वो मेरी माँ है। इतने सालों बाद देखी भी तो इस हाल में। मैं उनके पास जा रही हूँ।
अरे रुको, कहीं वो लोग तुम्हें देखकर और परेशान ना हो जाए, या फिर तुम्हें कुछ बोल ना दे विभा, तुम फिर परेशान हो जाओगी।
मयंक कैसी बात कर रहे हो, वो माँ है मेरी। विभा पास खड़े अपने चाचा चाची से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन वाह, तेरे जैसी बेटी जिसकी हो वो तो मर ही जाए तो अच्छा है। वैसे पार्क में पैर फिसला है तेरी माँ का, रीढ़ की हड्डी टूटी है। रिद्धि को चाची की बात का बिल्कुल बुरा नहीं लगता। शायद वो सुन ही नहीं रही थी कि चाची क्या कह रही थी। वो सीधे माँ के कमरे में जाती है।
कौन है आप?
ये मेरी माँ है, मेरा नाम
रिद्धि। रिद्धि नाम है ना आपका? दर्द में भी ये आपका ही नाम ले रही थी।
हाँ, ये सुनते ही रिद्धि का कलेजा मुंह में आ जाता है। ये वही माँ है जिसने कड़े शब्दों में ये कह दिया था कि अब तेरा मेरा रिश्ता खत्म। फिर रिद्धि का पति मयंक भी वहां आ जाता है। सामने खड़े होते हैं रिद्धि के पिता।
पापा, क्या हुआ माँ को? वो पार्क में गिर पड़ी, रीढ़ की हड्डी में चोट आई है।
रिद्धि पिता की तरफ देखती है, लेकिन पिता मुंह फेर लेते हैं। पता है मयंक, माँ दर्द में मेरा नाम ले रही थी। मेरी माँ मुझे याद कर रही थी मयंक, मैं माँ को कुछ नहीं होने दूंगी, देख लेना।
हाँ रिद्धि, हम मिलकर माँ का ख्याल रखेंगे, उन्हें फिर से खड़ा कर देंगे। लेकिन भैया कहाँ है?
रिद्धि पिता के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। पापा, भैया कहाँ है?
वो अमेरिका में है, वो नहीं आ पाएगा।
रिद्धि फिर माँ की ओर ध्यान कर लेती है। उस पूरी रात रिद्धि माँ को देखती खड़ी रहती है। पिता मन ही मन सोचते हैं,
जब इतना ही प्यार था तो क्यों चली गई किसी एक अजनबी के लिए हम सभी को छोड़कर।
तभी डॉक्टर बाहर आते हैं।
आपकी वाइफ को होश आ गया है, क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ? जी नहीं, वो बार बार अपनी बेटी का नाम ले रही है। रिद्धि बेटा, तुम अंदर चली जाओ।
माँ रिद्धि को देखकर रोने लगती है।
बेटा, माँ के गले लग जा, मैंने तो सोचा था तेरा चेहरा देखे बिना ही मर जाऊंगी।
ऐसे कैसे? भला मैं अपनी माँ को कुछ कैसे होने दे सकती हूँ? माँ उठने की कोशिश करती है लेकिन वो उठ नहीं पाती। देखिए, आपकी रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर है।
मुझे प्यास लगी है, पानी पीना है।
रुको माँ, मैं हूं ना, मैं पिलाती हूँ पानी अपनी माँ को।
कोई और नहीं आया? तेरे चाची चाचा
आए थे माँ, पर शायद मुझे देखकर चले गए।
जाने दे, इस वक्त भी पुरानी रंजिश देख रहे हैं। और रंजिश भी कैसी, माँ अपनी बेटी से नाराज ही तो थी।
रिद्धि अब पूरे समय माँ के साथ रहती है, उनके हर काम को करने में उनका सहारा बनती है। फिर एक रोज,
आज आपको चलने की कोशिश करनी थी, लेकिन हमारे फिजियो के डॉक्टर नहीं आए जो आपको पकड़कर चलाते, तो फिर आज।
डॉक्टर साहब, मैं हूं ना, मैं माँ को चलने में मदद करूंगी। रिद्धि माँ को चलाती फिराती, उनके खाने पीने का ख्याल रखती।
ये लो, दवाई खा लो।
नहीं, मैं रिद्धि के हाथ से खाऊंगी।
ये क्या बात होती है, रिद्धि के हाथ से क्यों? वैसे भी अब कल से तुम्हारी छुट्टी होने वाली है, फिर तो मैं ही हूँ जो भी हूँ।
तभी वहां रिद्धि आ जाती है। पापा, मैं बस कुछ मिनट के लिए डॉक्टर के पास गई थी, ये दवा।
तुम्हारे पापा नहीं बताएंगे, लेकिन वो मुझे दवाई दे रहे थे। कल से मेरी छुट्टी है ना।
लेकिन ये तो गलत दवाई है पापा।
इतनी ढेर सारी दवाई है ना, इसलिए भूल हो गई होगी।
नहीं नहीं माँ, सिंपल तो है।
मैं बाहर जा रहा हूँ, कल आ जाऊंगा छुट्टी कराने।
अगले दिन पिता अस्पताल से माँ को ले जा रहे होते हैं कि
रिद्धि बेटा, इतनी जल्दी किसी की छुट्टी नहीं हो पाती ऐसे रीढ़ की हड्डी के मामले में, लेकिन तुम्हारी दिन रात की मेहनत ने तुम्हारी माँ को व्हीलचेयर में बैठने लायक बना दिया। बस इसी तरह एक महीने और सेवा हो जाए तो तो क्या ये फिर से दोबारा पहले जैसे चलने लगेगी?
हाँ हाँ, चलने क्या, दौड़ने लगेगी। अब क्या था, पिता कुछ सोच में पड़ जाते हैं कि रिद्धि कहती है, माँ मेरे साथ मेरे घर चलो, एक महीने मैं तुम्हारी सेवा करना चाहती हूँ।
नहीं, चलना है तो तुम चलो अकेली। उस लड़के के लिए ना हमारे दिल में जगह है ना घर में। पैसे वाला होगा तो अपने घर का।
पास खड़ा मयंक रिद्धि को इशारा करता है,
तुम जाओ रिद्धि, तुम्हारी माँ को तुम्हारी जरूरत ज्यादा है, मैं समझ सकता हूँ।
रिद्धि भी माता पिता के साथ मायके चली जाती है। वो माँ की सेवा दिल लगाकर करती है। पिता भी रिद्धि को माफ कर देते हैं और फिर एक महीने बाद, देख रिद्धि, मैं बिल्कुल ठीक हो गई। सच कह रहे थे डॉक्टर कि मैं तो दौड़ भी सकती हूँ। <laughs> बस माँ, तो अब मैं चलती हूँ। मयंक और मुन्ना मेरे बिना ना जाने कैसे होंगे।
अरे क्या जरूरत है जाने की, यहीं रुक जा या फिर।
नहीं पापा, उस दिन आपकी शर्त मैंने सिर्फ माँ की हालत देखकर मानी थी, लेकिन अब नहीं। अब मैं इस घर में तभी कदम रखूंगी जब मेरे पति को भी इज्जत से बुलाया जाएगा। पिता समझ जाते हैं कि बेटी क्या चाहती है। फिर एक रोज,
अरे रिद्धि देखो तो दरवाजे में कौन है।
रिद्धि दरवाजा खोलती है तो सामने माँ पिता खड़े होते हैं। हाथ में होता है ढेर सारा गिफ्ट।
कहाँ है मेरे दामाद जी?
मयंक और रिद्धि माता पिता को देखकर खुश हो जाते हैं और माँ मुन्ने को गले लगा लेती है।